हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं वरुण स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल रेडी वरुण पे, जहां पे हम बात करते हैं डिजिटल मार्केटिंग के टॉपिक्स जैसे ब्लॉगिंग और कंटेंट क्रिएशन के बारे में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ब्लॉगिंग से रिलेटेड ही एक टॉपिक के बारे में। अगर आपने ब्लॉगिंग अभी शुरू की है या आप उसके बारे में पढ़ रहे हैं तो आपने बहुत से लोगों को कहते हुए सुना होगा कि ब्लॉग पोस्ट को हमेशा डिटेल्ड और बड़ा लिखना चाहिए, जिससे कि आपके SEO के लिए फ़ायदा होता है और आपका जो यूज़र है उनको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिलती है। लेकिन उसके साथ कई कमियां आती हैं, जैसे कि User experience एक तरह से ख़राब भी होता है, क्योंकि बड़े जब आप ब्लॉग पोस्ट लिख देते हैं खाली ऊपर से नीचे तक, तो इससे ये होता है कि एक टॉपिक से दूसरे टॉपिक पे जाने में यूज़र्स को दिक्कत होती है। तो उसी के लिए आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि एक ब्लॉग पोस्ट पे हम इंडेक्स कैसे लगा सकते हैं। जैसे कि बुक्स वगैरह में इंडेक्स होते हैं तो वहाँ पे नंबर देख के रीडर एक टॉपिक से दूसरे टॉपिक पे चला जाता है। वैसे ही ब्लॉग पोस्ट पे हम इंडेक्स लगाना सीखेंगे, वो भी बिना किसी कोडिंग वगैरह के, किसी नॉलेज के। बस सिंपल सा तरीका है, आपको मात्र सिर्फ 2 मिनट लगेगा इसको करने में। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और देखते हैं हम अपने ब्लॉग पोस्ट पे कैसे इंडेक्स को लगा सकते हैं। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। यहाँ आप देख सकते हैं मेरी वेबसाइट का ये डैशबोर्ड है और यहाँ ये मेरी वेबसाइट खुली हुई है। तो हम अब एक लंबे ब्लॉग पोस्ट के लिए, जैसे कि ये आप देख रहे हैं, ये एक लंबा ब्लॉग पोस्ट है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इंटर्नशिप प्रोग्राम के बारे में मेरा रिव्यू है जो मैंने किया हुआ है डिजिटल मार्केटिंग में। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये काफ़ी लंबा ब्लॉग पोस्ट है। तो मैं समझता हूँ आप लोग भी समझते होंगे कि इसमें इंडेक्स होना ज़रूरी है, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि हम यहाँ जो आप देख रहे हैं who is digital दीपक, इसके आसपास कैसे हम एक इंडेक्स लगा सकते हैं, वो भी आसानी से बिना किसी कोडिंग के। तो चलते हैं डैशबोर्ड की तरफ एक बार फिर से। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली जाना है यहाँ पे जो ये प्लगइन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करना है। ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे सर्च करना है इजी Table of Content. ये देखिए इजी Table Of Content नीचे आ रहा है, मैंने सर्च करके रखा है। अब इसे आप सर्च कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पे आ गया है ये इजी Table Of Content. यहाँ पर हम इंस्टॉल करेंगे इसको। ये इंस्टॉल हो रहा है अभी। अब हमें इसको यहाँ पे एक्टिवेट कर देना है।
अब हमारा प्लगइन इंस्टॉल हो चुका है। अब हमें देखना है कि वो प्लगइन हमें कहाँ मिलेगा। तो उसके लिए हम जाएंगे यहाँ सेटिंग पे और यहाँ आप देख सकते हैं ये Table Of Content आपको दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सारी सेटिंग खुल जाएगी और यहाँ पे फ़िलहाल अभी कुछ नहीं आ रहा है। अभी हमें करना है क्या, कुछ सेटिंग्स करनी होगी, जैसे कि इनेबल सपोर्ट, जो Table Of Content का जो सपोर्ट है हमें इनेबल करना होगा यहाँ पे, ये हम पोस्ट पे कर देते हैं। आप बाकी सभी चीज़ों के लिए कर सकते हैं, जैसे कि पेजेस, कस्टम CSS, इन सब के लिए इंडेक्स बना सकते हैं। तो अभी मैं फ़िलहाल पोस्ट के लिए बना रहा हूँ क्योंकि मैं पोस्ट के लिए कर रहा हूँ, तो मैंने इसको चेक कर दिया है, पहले से चेक है वैसे। और अगर आपको ये ऑटो इंसर्ट, मतलब हर आर्टिकल में खुद पे खुद इंसर्ट हो जाए वो करना चाहते हैं तो यहाँ पे इसको कर सकते हैं। तो मैं इसको ऑटो इंसर्ट फिलहाल नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं किसी पोस्ट में चाहूँगा और किसी पोस्ट में नहीं चाहूँगा। उसके बाद ये सबसे मेन है पोजीशन, किस पोजीशन पे आपका इंडेक्स दिखाई देना चाहिए। तो मैं इसको रहने देता हूँ बिफोर फर्स्ट हेडिंग। तो यहाँ पे मेरा फर्स्ट हेडिंग यही है, who is digital दीपक है, तो इसके ऊपर वो Table Of Content अपने आप बन के आएगा, ठीक है। और यहाँ पे ऑप्शन है सो when. देखिए अगर आपके ब्लॉग में 4 या उससे ज़्यादा हेडिंग होगी तो अपने आप इंडेक्स उसमें लग जाएगा और बन जाएगा वो इंडेक्स, उससे कम होगी तो नहीं बनेगा। ये वो सेटिंग है, आप उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ पे। और उसके बाद डिस्प्ले हेडर लेवल, यहाँ पे हेडर लेवल मतलब हो गया ये आपका यहाँ table of content header label हमने दिया है, तो जो इंडेक्स के ऊपर जो आएगा वो है ये। अभी आप देख लेंगे, जब देखेंगे तो वहाँ पे दिखाई देगा आपको ये Table Of Content index के ऊपर। उसके बाद टॉगल व्यू, ठीक है। तो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ पहले यहाँ पे अप्लाई करके सेव चेंजेस मैंने कर दिया यहाँ पे, और मैं इस आर्टिकल को रिफ्रेश कर रहा हूँ। देखिए Table Of Content अपने आप आ गया यहाँ पे। ये हमने जो हेडर की बात की थी यहाँ पे अभी, इस चीज़ की हेडर की, और उसके बाद इसकी जगह आप कुछ और भी लिख सकते हैं, आपका मन। उसके बाद ये टॉगल व्यू है यहाँ पे, ये देखिए हमने इसको भी एनेबल करके रखा है। सो हायरार्की, उसके बाद काउंटर, मतलब ये नंबर किस फॉर्म में आना चाहिए, डेसिमल में या किस में, आप जो भी चाहें वो। स्मूथ स्क्रॉल, और भी कई सारी सेटिंग है। विड्थ आप इसको चेंज कर सकते हैं। सारी सेटिंग मैं भी बताने जाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। बहुत ही आसान सी सेटिंग है, आप देख सकते हैं इसको। फॉन्ट कैसा होना चाहिए, बैकग्राउंड का कलर, फोरग्राउंड का कलर, लिंक का colour, lower case, upper case, काफ़ी सारी चीज़ें आप इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगर आपको कोई सेटिंग नहीं समझ में आती है तो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं कमेंट सेक्शन में, मैं आपका आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना अच्छा ये इंडेक्स बन गया है। अब देखिए किसी भी टॉपिक पे जाने के लिए यूज़र को क्या करना है खाली, जैसे कि अगर वो जानना चाहता है कि ये प्रोग्राम किस किस के बारे में है, किस चीज़ के लिए है, तो यहाँ देखिए सीधे आ गया वो नीचे, who is this program for पर आराम से पढ़ सकता है।
दोस्तों एक बात मैं आपको और बता देना चाहता हूँ कि अगर आपको किसी पोस्ट पे इंडेक्स लगाना या हटाना हो दोबारा से, तो आप कैसे करेंगे वो, तो आपको जाना होगा यहाँ पे ये जो पोस्ट का बटन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कीजिए और ये खुल जाएगा। ये इस पोस्ट पे हमने लिखा था डिजिटल दीपक इंटर्नशिप प्रोग्राम का जो ये पोस्ट है, इस पर हमने इंडेक्स लगाया था। यहाँ पे जाएंगे आप एडिट में, एडिट पे क्लिक करने के बाद ये आपका पोस्ट खुल जाएगा जो आपने ब्लॉग लिखा है, और इसके सबसे नीचे आ जाइए, वहाँ पे लिखा हुआ है Table Of Content. यहाँ पे आप देख रहे हैं ये Table Of Content है। यहाँ पे ये टिक का मतलब है कि आपका इंडेक्स दिखाई दे रहा है वहाँ पे पोस्ट पे, और इसे अगर हम अनटिक कर देते हैं तो वो नहीं दिखाई देगा, वो गायब हो जाएगा। तो इस तरह से आप हटा या उसको लगा सकते हैं इंडेक्स को। यहाँ पे और भी ऑप्शन है, आप उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको इस वाले ऑप्शन के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे ये मैंने अनटिक कर दिया और इसे अपडेट कर देता हूँ यहाँ से जाके। अब देखिए, अब आप देखेंगे यहाँ पे कोई इंडेक्स नहीं आएगा इस ब्लॉग पे। ये हमने प्रीव्यू किया, अब देखिए यहाँ पे हमारा इंडेक्स दिखाई दे रहा था, कोई इंडेक्स नहीं दिखाई दे रहा है यहाँ पे पूरे ब्लॉग में कहीं भी। और अगर हम इसे दोबारा लगा देते हैं और अपडेट करते हैं तो इंडेक्स हमारा ऑटोमेटिक दिखाई देने लगेगा। यहाँ पे हमने अपडेट किया और अगर हम इसे रिफ्रेश करते हैं यहाँ पे, तो आप देखेंगे यहाँ पे ये इंडेक्स दिखने लगेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ इस वीडियो के बाद आपको एक ब्लॉग पोस्ट में इंडेक्स को कैसे लगाते हैं समझ में आ गया होगा। इसी तरह की छोटी छोटी चीज़ों को सुधार के आप अपने ब्लॉग का ट्रैफिक और बढ़ा सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे साथ बने रहिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाली सारी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।